तो आ ही गए तुम सब आठवीं में। तो भाइयों और उनकी बहनों, तो आज की कहानी का नाम है the best Christmas present in the world. ये कहानी बहुत छोटी सी है जिसकी एंडिंग देखकर तुम सब शॉक होने वाले हो। तो बिना टाइम वेस्ट किए कहानी की शुरुआत करते हैं। कहानी के शुरुआत में हमें नरेटर दिखाए जाते हैं जिन्हें एक डेस्क खरीदना होता है अपने लिए, पर पैसे कम होने की वजह से वो एक जंक शॉप यानी कबाड़ के दुकान पर जाते हैं डेस्क खरीदने, जहाँ से वो एक टूटा पुराना और थोड़ा जला सा डेस्क ले आते हैं। वो सोचते हैं कि घर जाकर उसे वो रिपेयर कर देंगे। अब वो क्रिसमस की इवनिंग थी जिस टाइम अपने नरेटर डेस्क रिपेयर करना चालू करते हैं। तो रिपेयर करते टाइम उन्हें एक ड्रॉवर से एक लेटर मिलता है। उस लेटर में लिखा होता है, ये लेटर जिम मैकपर्सन का है। अब ये जिम मैकपर्सन कौन है और उन्होंने ये लेटर क्यों लिखा, किसके लिए लिखा, अब यही हमें समझना है इस चैप्टर में। अब ऑथर लेटर रीड करना चालू करते हैं। उन्हें पता चलता है कि जिम मैकपर्सन एक इंग्लैंड की आर्मी का लीडर है और उसने ये लेटर अपनी वाइफ कॉनी को लिखा था क्योंकि इस टाइम पे वो जंग पे यानी वॉर पे था। जिम मैकपर्सन पहले बच्चों को पढ़ाया करते थे। वो एक टीचर थे डोरसेट नाम की जगह पे। तो अब बात करते हैं इनकी पर्सनालिटी की कि किस टाइप के ये इंसान थे। तो वो बहुत ज़्यादा बहादुर थे, किसी चीज़ से डरते नहीं थे, निडर थे। वो अपनी ट्रूप्स यानी अपनी आर्मी को लीड किया करते थे और सभी के साथ अच्छे से पेश आते थे, सबके साथ काइंड रहते थे, चाहे वो छोटा हो उनसे चाहे वो बड़ा हो। वो एक ओपन हार्टेड पर्सन थे, यानी दिल खोल कर सबसे बात किया करते थे। यहाँ तक कि जो एनिमी आर्मी होती थी उनसे भी अच्छे से ही वो व्यवहार करते थे। अब आगे वो लेटर में बताया होता है इंग्लैंड और जर्मनी के वॉर के बारे में। तो इंग्लैंड और जर्मनी का जब वॉर चालू था, जर्मनी वालों ने सामने से एक फ्लैग दिखाया, वाइट कलर का फ्लैग उन्होंने रेस किया और इसका मतलब होता है हमें शांति चाहिए यानी पीस चाहिए। अब एक बार के लिए हमारे जिम मैकपर्सन डर गए थे कि ये इनकी चाल तो नहीं है, ये हमें मारना तो नहीं चाहते। लेकिन सामने की आर्मी से यानी जर्मनी की आर्मी से वहाँ के लीडर आते हैं खुद सामने से और वो खुद को इंट्रोड्यूस करते हैं, बोलते हैं कि मेरा नाम है हैंस वुल्फ और मैं शॉल्ड्रॉफ में रहता हूँ और पहले मैं एक ऑर्केस्ट्रा में काम किया करता था।
और ऐसे हैंस वुल्फ खुद को इंट्रोड्यूस करते हैं। हैंस वुल्फ एक बहुत ही अच्छे इंसान थे जो लोगों को जल्दी दोस्त बना लेते थे और उन्हें फुटबॉल खेलना बहुत पसंद था। अब ऐसे करके इन दोनों की हो जाती है दोस्ती। अब जर्मन आर्मी के लोग इंग्लैंड की आर्मी को बोलते हैं हैप्पी क्रिसमस, मैरी क्रिसमस, और फिर इंग्लैंड वाले भी बोलते हैं हाँ भाई हैप्पी क्रिसमस, मैरी क्रिसमस। और इसी के साथ सबकी हो जाती है दोस्ती। सब मिलजुल कर खाने पीने लगते हैं, मस्ती मज़े करने लगते हैं, दारू पीने लगते हैं, क्या क्या करते हैं पता नहीं, सब करने लगते हैं। उसके बाद लास्ट में जाके फुटबॉल खेलते हैं और एक भाईचारा ऑन टॉप जैसी सिचुएशन क्रिएट हो जाती है। अब ऐसे करते करते पूरा दिन बीत गया। दोनों आर्मी के लोगों ने बहुत सारे मज़े किए। अब उसके बाद रात को उन लोग अपने अपने जगह पे चले गए जहाँ से वो आए थे। अब जब दोनों भी आर्मी अपनी जगह पे वापस लौट गए, यानी कि अपनी कैंप पर वापस लौट गए, तो फिर दोनों साइड से लोगों ने कैरल्स गाए, यानी कि गाना गाया। दोनों साइड के लोगों ने गाना गाया और इसी के साथ इनका क्रिसमस बहुत अच्छा बीता और पीसफुली सब चीज़ हो गया, कोई लड़ाई झगड़ा नहीं हुआ। अब जिम मैकपर्सन ने सोचा कि ये जो सारा इंसिडेंट है मैं अपनी वाइफ को बताऊंगा, इसलिए उन्होंने एक लेटर लिखा जिसमें उन्होंने बताया कि कितना अच्छा उनका क्रिसमस बीता, और इसीलिए जिम मैकपर्सन ने ये लेटर लिखा था। और किसके हाथ लगा ये? ऑथर के। अब हमारे ऑथर सोचते हैं कि मुझे ये लेटर जिम मैकपर्सन की वाइफ यानी कॉनी को दे देना चाहिए, इसलिए वो लेटर पे जो एड्रेस लिखा होता है वो वहाँ पर जाते हैं। अब वहाँ जाते हैं तो देखते हैं कि ये घर तो पूरा जला हुआ है और यहाँ कॉनी तो है ही नहीं। फिर वो आजू बाजू में पता करते हैं तो उन्हें पता चलता है कि जो कॉनी है यानी जिम मैकपर्सन की वाइफ, वो एक नर्सिंग होम यानी हॉस्पिटल में एडमिट है। अब जब ऑथर पहुंचते हैं वहाँ तो उन्हें पता चलता है कि कॉनी तो 101 साल की एक बुढ़ी है, और फिर पता चलता है कि कॉनी जवान थी तभी जिम मैकपर्सन वॉर के लिए निकले थे और उसके बाद तब से आए नहीं। अब जब हमारे ऑथर कॉनी को बोलते हैं कि कॉनी कॉनी तुम्हारा लेटर मेरे पास रह गया था, मेरे को टेबल में मिला, ऐसा सब बोलते हैं, लेकिन कॉनी होती है बुढ़ी, उसको कुछ सुनाई तो दे नहीं रहा था अच्छे से। उसे लगता है कि उसका पति यानी जिम मैकपर्सन वापस आ गया है, तो उन्हें लगता है कि ये तो मेरा पति है, तो इसलिए वो जाती है और उन्हें एक किस यानी पप्पी दे देती है। इसी के साथ कॉनी कहती है कि ये है the best Christmas present in the world. और इसी के साथ ये चैप्टर भी ख़त्म होता है। और मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना बिल्कुल मत भूलना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर दो ऐसे ही मज़ेदार और फ़नी वे में चैप्टर पढ़ने के लिए।